मैं शेखर कपूर एक बार फिर लेके आ रहा हूँ प्रधानमंत्री सीजन टू न्यूज टेलीविजन इतिहास की सबसे बड़ी सीरीज।
Virat Kohli को एक ही मैच में मिल चुका है टीम इंडिया का फिनिशर, ऑलराउंडर और विकेट कीपर। और यहां पर मैं तीन अलग-अलग क्रिकेटर की नहीं बल्कि थ्री इन वन केएल राहुल की बात कर रहा हूं। जी हां, केएल राहुल ने दूसरे वनडे मैच में सिर्फ बावन गेंद पर 80 रन की तूफानी पारी खेली और इसी वजह से टीम इंडिया जहां पर 290 के आसपास दिख रही थी वहां से जाकर 340 रन बना सकी, जिसके वजह से इस तीन मैच की सीरीज को भारत अब एक-एक से बराबर कर चुका है। सबसे बड़ी खासियत ये कि टीम इंडिया के लिए केएल राहुल ने उस वक्त ये पारी खेली जब टीम इंडिया को बहुत सख्त जरूरत थी, यानी कि इनिंग्स के आखिर में, और वो फिनिशर जो Virat Kohli काफी समय से ढूंढ रहे हैं टीम इंडिया के लिए, वो अब आखिरकार उनको मिल चुका है। सबसे खास बात ये कि उन्होंने ये नंबर पांच पर जाकर बल्लेबाजी करके ये पारी खेली है। नंबर पांच पर, जहां पर वो आमतौर पे खेलते नहीं है, और पिछले छह महीने से केएल राहुल ओपन कर चुके हैं, यानी कि नंबर एक और नंबर दो, नंबर तीन पर खेल चुके हैं, नंबर चार पर खेल चुके हैं, और आज नंबर पांच पर भी आके उन्होंने ये कमाल दिखाया है, यानी कि एक क्वालिटी ऑलराउंडर जिसे हम कह सकते हैं, जो हर पोजीशन पर टीम इंडिया के लिए खेल सकता है। और सबसे आखिर में ऋषभ Pant के जगह पर केएल राहुल ने विकेट कीपिंग तो कर लिया, लेकिन आज एमएस Dhoni जैसे एक लाइटनिंग स्टंपिंग करके उन्होंने ये भी साबित कर दिया है कि एमएस Dhoni को भी Virat Kohli विकेट के पीछे मिस नहीं करेंगे। लेकिन एक शख्स है जो शायद केएल राहुल से अभी भी डरता है। मैं बात कर रहा हूं यहां पर शिखर धवन की। शिखर धवन ने मुकाबले में आज छियानवे रन बनाए, लेकिन सबसे खास बात यह कि ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ उनका जो ट्रैक रिकॉर्ड है वो उन्होंने लगातार बरकरार रखा है, यानी कि अच्छे रनों का रिकॉर्ड। पिछले पांच वनडे में शिखर धवन ने ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ बनाए हैं 143 रन, 12, 117, 74 रन और छियानवे रन। शिखर धवन और Virat Kohli की ये जोड़ी 3000 रन टीम इंडिया के लिए बना चुकी है। सिर्फ दसवीं ऐसी जोड़ी है टीम इंडिया के लिए जो ये मुकाम हासिल कर पाई है। Virat Kohli ने भी आज अपना जो है फॉर्म थोड़ा वापस पाया, उन्होंने 78 रन बनाए आज की पारी में और तीसरे ऐसे अर्धशतक लगाने वाले बल्लेबाज बने जिसके बदौलत टीम इंडिया ने 340 का आंकड़ा छू लिया। इसके अलावा Rohit Sharma ने भी 42 रन बनाए, लेकिन 42 से ज्यादा उन्होंने एक रिकॉर्ड बनाया। रिकॉर्ड ये कि 7000 रन बनाने वाले सबसे तेज ओपनर बने अंतर्राष्ट्रीय cricket में। एक और रिकॉर्ड साल के शुरुआत में ही Rohit Sharma ने अब बना लिया है। जवाब में अगर हम बात करें तो ऑस्ट्रेलिया ने भी भरपूर कोशिश करी।
मार्कस लाबुशाने और स्टीवन स्मिथ की जोड़ी ने टीम इंडिया के बॉलर्स को और सभी फैंस को जरूर डरा के रखा, एक अच्छी पार्टनरशिप करी। 25 ओवर की अगर मैं बात करूं, हाफ वे स्टेज की अगर मैं बात करूं, तो टीम इंडिया ने 151 फॉर 1 थे 25 ओवर में, तो ऑस्ट्रेलिया 150 पर 2 थे। काफी बराबर का मुकाबला चल रहा था, लेकिन 340 का आंकड़ा एक पाटे रोड रोलर वाले विकेट पे भी शायद ऑस्ट्रेलिया के लिए बहुत ज्यादा था। गेंदबाजों में खासतौर पर जसप्रीत बुमराह ने काफी अच्छी शुरुआत करी, रविंद्र जडेजा काफी कामयाब रहे, उनका होम ग्राउंड है राजकोट, इसीलिए वो ज्यादा कारगर भी साबित हुए। कुलदीप यादव का फॉर्म अभी भी एवरेज चल रहा है। नवदीप सैनी ने एक बार फिर अच्छी स्पीड निकाली और एक अच्छे प्रॉस्पेक्ट बनकर आए, लेकिन आज का बॉटम लाइन यही है कि तीन मैच की सीरीज में भारत ने अब बराबरी कर ली है। तीसरा मुकाबला रविवार को बेंगलुरु में खेला जाएगा और वहां पर यह डिसाइड होगा कि ये सीरीज भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच कौन जीतेगा। लेकिन अगर हम बात प्लस पॉइंट्स की बात करें तो सभी बल्लेबाज धीरे-धीरे फॉर्म में आ रहे हैं, लेकिन केएल राहुल अब हर जगह पर हर पोजीशन पे वर्सेटाइल क्रिकेटर बनकर उभर कर आए हैं टीम इंडिया के लिए और खास तौर पर कप्तान Virat Kohli के लिए। लेकिन अब सबसे बड़ा सवाल यही है कि केएल राहुल किसकी जगह खाएंगे, ऋषभ Pant की या कमबैक की तरह सोच रहे एम एस Dhoni की, जो झारखंड के लिए फिलहाल अपने रणजी ट्रॉफी टीममेट्स के साथ cricket वापस खेलना शुरू कर चुके हैं, या शिखर धवन की, क्योंकि Rohit Sharma के साथ कौन पार्टनर करेगा वो एक बड़ा सवाल है, या फिर श्रेयस अय्यर की, क्योंकि नंबर चार पर वनडे में अभी तक श्रेयस अय्यर का ये जो एक मौका उनको मिला था वो उसको पूरी तरीके से भुना नहीं पाए। कंपटीशन बहुत ज्यादा है, अलग-अलग एंगल बहुत है, लेकिन फिलहाल Virat Kohli के पास सिर्फ एक ही जवाब है और वो जवाब है केएल राहुल। और अगर केएल राहुल का ये फॉर्म टी ट्वेंटी और वनडे में जिस तरीके से चल रहा है वो बरकरार रहे तो इस साल के आखिर में होने वाले टी ट्वेंटी विश्व कप के लिए केएल राहुल Virat Kohli के सबसे बड़े ट्रम्प कार्ड साबित होंगे।
एबीपी न्यूज़ आपको रखे आगे।